नमस्कार, मैं हूँ गजानन्द वर्मा, कक्षा बारह के लिए विषय अनिवार्य हिंदी, पुस्तक संवाद सेतु, पाठ का नाम पाठ दस, पाठ का नाम रिपोर्ताज, यात्रा वृत्तांत, डायरी लेखन, संदर्भ ग्रंथ की महत्ता। तो आज हम यात्रा वृत्तांत जो चल रहा है उसको हम पढ़ेंगे। पार्ट संख्या, पाठ तो दस है लेकिन पार्ट चौथा इसमें हम पढ़ेंगे, क्योंकि इसे यात्रा वृत्तांत को हमने दो टुकड़ों में बांटा है, तो तीसरा हो गया, अब चौथा चलेगा। तो देखिए, अगर यात्रा वृत्तांत के बारे में पढ़ रहे हैं कि किस किस तरह से किन किन लोगों ने यात्राएं की, कब की और उन यात्राओं के नाम भी उन्होंने दिए हैं। इस टॉपिक में आप ये भी पढ़ेंगे, बहुत सारे लोग यात्राएं करते हैं, यात्रा करते हैं, लेकिन फिर भी उन यात्राओं के बारे में पूरी चीज़ें नहीं लिख पाते हैं, बता नहीं पाते हैं, क्योंकि जो लोग यात्रा करते हैं, भारत की यात्रा करते हैं, विदेशों की यात्रा करते हैं, लेकिन जो लोग भारत की यात्रा करते हैं उनके बारे में कम लिख पाते हैं। उन्हीं लोगों ने अगर विदेशों की यात्रा की है तो विदेशों की यात्राओं के बारे में ज़्यादा लिखते हैं, क्योंकि वो जगह उनके लिए नई होती है, उमंग भरी होती है, वहाँ कुछ जानने की जिज्ञासा उनके मन में होती है, वहाँ की प्रकृति, वहाँ का कल्चर, वहाँ का खान पान, वेशभूषा, भाषा, ये सारी चीज़ें भिन्न होती है, वो जगह भी नहीं होती है। इसलिए उन चीज़ों को देखने के पश्चात जो लेखककार हैं, लिखने वाले व्यक्ति हैं, साहित्यिक व्यक्ति है, यहाँ की तुलना में ज़्यादा ही लिखते हैं। तो देखिएगा किन किन लोगों ने कहाँ कहाँ की यात्राएं की है और कब कब की है और उन यात्राओं को किस नाम से लिखा है। बात कैलाश मानसरोवर की यात्रा है और जगह यात्रा की है, कब की है, तो उनके बारे में इस पाठ के बारे में लिखा है। देखिएगा, यात्रा वृत्तांत हिंदी, यात्रा वृत्तांत हिंदी साहित्य के हर युग में लिखे गए। हिंदी साहित्य के जितने सारे युग हैं सब में यात्रा वृत्तांत लिखे। द्विवेदी युग में भी लिखे गए। स्वामी मंगलानंद ने मॉरिशस यात्रा, श्रीधर पाठक ने देहरादून शिमला यात्रा, उमा नेहरू ने युद्ध क्षेत्र की सैर, युद्ध क्षेत्र की सैर और लोचन प्रसाद पांडे ने हमारी यात्रा नामक यात्रा वृत्तांत लिखा। देखिएगा, ये जो ऊपर वाले जो लेखककार हैं, इन्होंने अनेक प्रकार की यात्राएं जो की है, उन यात्राओं को वर्णन, यात्राओं के बारे में बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा है। देवी प्रसाद खत्री, हम्म तो हम पढ़ रहे थे इसमें कि देवी प्रसाद खत्री, गोपाल राम गहमरी और गदाधर सिंह, स्वामी सत्यदेव परिव्राजक की रचनाएँ विशेष रूप से उल्लेखनीय है। स्वामी सत सत्येन सत्यदेव परिव्राजक कृत मेरी कैलाश यात्रा सन 1915 तथा अमेरिका दर्शन सन 1911 महत्वपूर्ण है। इन्होंने सन 1936 में यात्रा मित्र नामक पुस्तक लिखी, जो यात्रा साहित्य के महत्व को स्थापित करती है। मेरी कैलाश यात्रा में लेखक ने काठ गोदाम से तिब्बत तक की यात्रा के विवरण प्रस्तुत किए हैं। कैलाश मानसरोवर तथा हिमालय के मनमोहक प्राकृतिक सौंदर्य का चित्रण इस कृति की उल्लेखनीय विशेषता है। इन्होंने जो यात्राएँ की, जिन यात्राओं का इन्होंने आनंद लिया, जिन यात्राओं का इन्होंने भ्रमण किया, बहुत ही सुंदर तरीके से उन यात्राओं का वर्णन इन्होंने अपने लेखों के माध्यम से किया, जिसके कारण खुद के साथ साथ अन्य लोगों को इन यात्राओं के माध्यम से अधिक से अधिक लाभ मिल सके। वैसे तो क्या है कि लोग यात्रा करते हैं, यात्रा करने के पश्चात वो उसको गुप्त कर देते हैं, यहाँ तक जान पहचान वाले लोगों तक को भी नहीं बता पाते। ऐसे यात्रा करने के पश्चात जान पहचान के लोगों को भी अगर बताएँगे तो उस यात्रा का आनंद अन्य लोग भी ले पाएँगे। इसलिए यात्रा का वर्णन अपने परिचितों, दोस्तों, मित्रों, जान पहचान, परिवार, रिश्तेदारों सबको बताना चाहिए और जितने लोगों को फ़ायदा उसका हो सके सबको कराना चाहिए। लेकिन साहित्यिक व्यक्ति वे होते हैं, यात्रा करने के पश्चात उसका आनंद अन्य लोगों को भी देते हैं। पाठक पढ़ने के बाद में उसका आनंद पुस्तक के माध्यम से ले लेते हैं। जब उनके पास में पैसा होता है, जब उनके पास में व्यवस्था होती है, तो वे लोग उस यात्रा का आनंद भी लेते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए आप अपने दोस्तों परिचितों को ही बताएँगे, लेकिन अपनी बात बहुत ज़्यादा दूर अन्य देशों को, अन्य लोगों से, अन्य प्रांतों के लोगों को तो हम साहित्य के माध्यम से ही वो जानकारी दे सकते हैं। इसीलिए यात्रा करना जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है, प्राकृतिक कला है, आदत है, लेकिन उस यात्राओं के बारे में अन्य लोगों को भी जानकारी मिलती रहनी चाहिए। यहाँ दे भी रखा है, स्वतंत्रता पूर्व युग, स्वतंत्रता पूर्व युग में यात्रा साहित्य के विकास में राहुल सांकृत्यायन का योगदान अप्रतिम है। वे पक्के घुमक्कड़ थे, अर्थात उनकी आदत थी घूमना फिरना। वे पक्के घुमक्कड़ थे और घूम फिर करके पूरी यात्रा का आनंद लेते थे।
साहित्यिक व्यक्ति जो साहित्य की रचना करने वाले होते हैं वे भी और ज़्यादा घूमते हैं, जिसके कारण उस स्थान के बारे में ज़्यादा लिख पाते हैं, क्योंकि उस जगह की जानकारी हासिल करना उनका मूल उद्देश्य होता है। ऐसी स्थिति में उस जगह का ज्ञान, अनुभव, तजुर्बा ये ज़्यादा उनको हो जाती है। बार बार देखने से इंसान बहुत बारीकी से उसका अध्ययन करके बहुत सुंदर तरीके से लिख पाता है। फिर उसके पास साथ जो उनके दिमाग में आता जाता है, लिखते चले जाते हैं, लिखते चले जाते हैं, लिखते चले जाते हैं। देखने के पश्चात समय निकलने के बाद में उसके बारे में ज़्यादा नहीं लिख सकते, किंतु जैसे जैसे यात्रा करते चले जाते हैं वैसे वैसे वो लिखते चले जाते हैं, वैसे वैसे लिखते चले जाते हैं। तो उनके दिमाग में सारी बातें होती है, फिर उनमें से उनको क्या कलेक्शन करना है, क्या निकालना है, वो लिख करके तैयार कर लेते हैं, नया तैयार कर लेते हैं। स्वतंत्रता पूर्व युग में यात्रा साहित्यिक के साहित्य के विकास में राहुल सांकृत्यायन का योगदान अप्रतिम है। वे पक्के घुमक्कड़ थे और उनके जीवन का बहुत बड़ा भाग घूमने फिरने में व्यतीत हुआ था। इतिवृत्त प्रधान शैली के उपरांत भी गुणवत्ता और परिमाण की दृष्टि से इनके यात्रा वृत्तांत की तुलना में कोई दूसरा लेखक नहीं ठहरता, क्योंकि इन्होंने बहुत यात्राएँ की है और ये थे भी पक्के घुमक्कड़, इसलिए यात्रा करने के मामले में अन्य को दूसरा व्यक्ति इनके सामने नहीं ठहरता, नहीं रुकता, क्योंकि इन्होंने इतनी यात्राएँ की है और उन यात्राओं का वर्णन इन्होंने किया है। इसलिए तो कहा है कि पक्के घुमक्कड़ थे और पक्के घुमक्कड़ थे तो बहुत यात्राएँ की है, इसलिए अन्य लोगों की तुलना में इनको ज्ञान, तजुर्बा, अनुभव ये सब कुछ था कि उन्होंने उन चीज़ों को बहुत बारीकी से देखा है। हाँ, दे भी रखा है, स्वतंत्रता पूर्व यात्रा साहित्य में विकास में सांकृत्यायन का योगदान अप्रतिम है। वे पक्के घुमक्कड़ थे, उनके जीवन का बहुत बड़ा भाग घूमने फिरने में व्यतीत हुआ था। इतिवृत्त प्रधान शैली के उपरांत भी गुणवत्ता और परिमाण की दृष्टि से इनके यात्रा वृत्तांतों की तुलना में कोई दूसरा लेखक नहीं ठहरता। उन्होंने तिब्बत में सवा वर्ष, देखिए कितने तो साल वो ठहरे, उन्होंने तिब्बत में सवा वर्ष, ये सवा साल तक तिब्बत में रहे। मेरी यूरोप यात्रा, मेरी तिब्बत यात्रा शीर्षक यात्रा वृत्तांत रचनाएँ लिखी। मेरी यूरोप यात्रा में यूरोप के दर्शनीय स्थलों के अतिरिक्त कैम्ब्रिज तथा ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के रोचक वृत्त भी प्रस्तुत किए गए हैं। अर्थात यूरोप में गए तो वहाँ के प्रसिद्ध विश्वविद्यालय उनके बारे में लिखा और उन्होंने उनकी रोचक जानकारी भी अपने पाठकों को प्रदान की।
सन 1948 में इन्होंने घुमक्कड़ शास्त्र नामक ग्रंथ की रचना की, जिसे यात्रा करने की कला को सीखा जा सकता है। ये घुमक्कड़ नामक पुस्तक जो इन्होंने लिखी है, उसे यात्रा करने की कला को, यात्रा करने का तरीका क्या है, किस तरह से इंसान को यात्रा करनी चाहिए, वो सारी चीज़ें उन्होंने यात्रा करने के पश्चात लिखी है, जिसके कारण अन्य लोगों को भी यात्रा करने से पूर्व इस पुस्तक को अगर पढ़ लिया जाए तो यात्रा इंसान को किस तरह करनी चाहिए वो जानकारी भी हमें मिल सकती है। राहुल सांकृत्यायन राहुल सांकृत्यायन के बाद यात्रा साहित्य, राहुल सांकृत्यायन के बाद यात्रा साहित्य के प्रमुख हस्ताक्षर अज्ञेय रहे हैं। अज्ञेय अपने यात्रा साहित्य को यात्रा संस्मरण कहना पसंद करते हैं। यात्रा संस्मरण, ये संस्मरण क्या चीज़ है? ऐसी घटना, ऐसी घटना जो घटी है वो यादगार बन जाए। अरे यायावर रहेगा याद, ये उन्नीस सौ तिरपन को, और एक बूंद सहसा उछली 1960 उनके द्वारा लिखित प्रमुख यात्रा संबंधी पुस्तकें हैं। पहली पुस्तक में उनके भारत में की गई यात्राओं का वर्णन है, तो दूसरी पुस्तक में विदेशों में की गई यात्राओं का वर्णन है। उन्होंने दो पुस्तक लिखी, एक तो वो पुस्तक जिसमें देश में यात्रा की, अपने देश में यात्रा की, उन यात्रा का वर्णन है। दूसरी पुस्तक वो है जिनका वर्णन उन्होंने किया है विदेशों में जो यात्राएँ की है, विदेशों की यात्रा का वर्णन दूसरी पुस्तक में किया है। तो ये अलग-अलग उन्होंने बांट करके लिख दिया। शुरुआत में जब यात्रा की थी तब तो हो सकता है छोटी-मोटी डायरी में लिखते चले गए, लेकिन सारी चीज़ों को कलेक्शन करने के पश्चात जब उन्होंने लिखवाई तो अलग-अलग टुकड़ों में उन्होंने बांट दिया। निर्मल वर्मा के यात्रा वृत्तांत चीड़ू पर चांदनी में यूरोप के विभिन्न शहरों की यात्राओं के दर्शन होते हैं। निर्मल वर्मा ने जो पुस्तक लिखी चीड़ू पर चांदनी, तो यूरोप के शहरों का वर्णन है, किस प्रकार के यूरोप के शहर हैं, कितने सुंदर स्वच्छ आलीशान वहाँ के बंगले, आलीशान वहाँ की गलियाँ चौराहे, आलीशान वो जगह, उसका वर्णन इन्होंने इसके माध्यम से किया है। यात्रा वृत्तों को एक और नई उपलब्धि देने वाले मोहन राकेश भी है। यात्रा वृत्तांत की और ज़्यादा गहराई तक प्रस्तुत करने वाले मोहन राकेश का नाम लिया जाता है, कहा गया है। इनके द्वारा रचित आखिरी चट्टान तक का उल्लेखनीय स्थान है। इनके यात्रा साहित्य में साहित्य की जो साहित्य की सी रोचकता है, इन्होंने यात्रा वर्णन की है और उन्होंने जो प्रकट किया है, जो लिखा है, तो ऐसा लगता है जैसे साहित्य की सी रोचकता, किस प्रकार से साहित्य के अंदर रुचिकर होता है, रोचकता होती है, आनंद होता है, खुशी होती है, प्रसन्नता होती है, उन्मुक्तता होती है, ये सारी चीज़ें साहित्य के अंदर होती है। उसी प्रकार के जो यात्रा वृत्तांत इन्होंने लिखे हैं।
मुनि कांति सागर की कृतियों में से खोज की पगडंडियों, खंडरों का वैभव में इनके द्वारा मूर्तियों की खोज के लिए की गई यात्राओं का वर्णन है। यात्रा वृत्तांत संबंधी साहित्य का मूल्यांकन करने पर ज्ञात होता है कि विदेश भ्रमण संबंधी ग्रंथों की तुलना में भारत भ्रमण संबंधी ग्रंथ कम प्रकाशित हैं। देखिए, ये कहना चाहते हैं कि लोग विदेशों में भ्रमण करते हैं, भारत में भ्रमण करते हैं। उन लोगों ने भारत का भ्रमण कर लिया और जो लोग यहाँ भ्रमण करने के पश्चात विदेशों में चले गए, विदेशों का भ्रमण करके जब वापस आए तो उन्होंने विदेशी पुस्तकों के बारे में ज़्यादा लिखा है। कारण, क्योंकि विदेशों में भ्रमण करने से फ़ायदा ये हुआ कि वहाँ का कल्चर, वहाँ की वेशभूषा, वहाँ का खान पान, वहाँ की प्रकृति, वहाँ की भाषा, वहाँ की सब चीज़ अलग थी। यहाँ तक जीवन शैली भी बिल्कुल भिन्न थी। ऐसी स्थिति में वहाँ जो लोग यात्रा करने गए हैं उनको वहाँ सीखने के लिए ज़्यादा मिला है, सीखने के लिए ज़्यादा मिला है, इसलिए यहाँ की तुलना में उन्होंने उनके बारे में ज़्यादा लिखा है। वस्तुतः मनुष्य में विदेश में भ्रमण कर वहाँ के अद्भुत दृश्यों, पदार्थों, प्रथाओं, जीवन मूल्यों आदि को देखने समझने की जितनी तीव्र इच्छा होती है उतनी अपने देश में भ्रमण करने की नहीं होती है। बात स्पष्ट है, बात पक्की है, क्योंकि यहाँ हमने उसी कल्चर को देखा है जिसके बारे में सुना है, जिसके बारे में हम जानते हैं, देखते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं, लेकिन देश का कल्चर तो मिलता जुलता ही है, एक समान सा है। लेकिन जैसे ही हम अपने इस स्थान को छोड़ करके अन्य जगह भ्रमण करने जाते हैं तो वहाँ का कल्चर, वहाँ की प्रकृति, वहाँ की स्थिति यहाँ से बिल्कुल भिन्न होती है, अलग होती है। अलग होने के कारण ही इंसान वहाँ ज़्यादा सीखता है। इससे यही जाहिर होता है कि विदेशी लोग भी जब हमारे देश में भ्रमण करने आते हैं, किसी जगह का भ्रमण करते हैं, जैसे मान लो स्थापत्य कला वो देखने जाते हैं किसी महल में या किसी ऐसी चीज़ को देखने जाते हैं, तो हम तो क्या करते हैं कि हमारे तो सामने हम घूम फिर करके तुरंत आ जाते हैं। लेकिन विदेशी लोग आते हैं तो उनके पास में कैमरा होता है, बहुत सारी चीज़ें कलेक्ट करने की होती है। वो एक एक चीज़ गाइड से पूछते हैं, एक एक चीज़ के बारे में पूछते हैं और वो जानने की इच्छा रखते हैं कि ये कैसे घटना क्या हुई। प्रत्येक चीज़ को कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करके अपने देश में ले जा कर के वो दिखाते हैं, समझाते हैं, पुस्तकों में लिखते हैं। ठीक उसी प्रकार से हमारे देश के लोग भी जब यात्रा करने के लिए विदेश जाते हैं तो वहाँ की हर चीज़ को जानने की इच्छा, उत्कंठा उनके मन में होती है।
इसीलिए विदेश की भ्रमण करने वाले लोग हैं, जो लोग भ्रमण करके आ जाते हैं, वो यहाँ की तुलना में वहाँ की बातों के बारे में, वहाँ के कल्चर के बारे में, वहाँ की प्रकृति के बारे में और पुस्तकों की संख्या भी ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि उनके लिए वहाँ सारी चीज़ ही नई होती है। वहाँ घूमना फिरना, उन चीज़ों को प्राप्त करना, उन चीज़ों के लिए क्या है कि वो सारी चीज़ें उनके लिए नई हो जाती है। यहाँ की चीज़ें तो उनके लिए पुरानी है। फीलिंग भी करता है, महसूस भी करता है जब विदेश में आ गया तो मैं यहाँ बहुत कुछ सामग्री, बहुत सारी चीज़ें जुटा करके ले जाऊँ, अपने देश में ले जा करके सुनाऊँगा, पढ़ाऊँगा, दिखाऊँगा तो आनंद की अनुभूति ज़्यादा होगी, जिससे मेरा अनुभव भी ज़्यादा बढ़ेगा, मेरा नाम भी ज़्यादा होगा। इसलिए विदेशी भ्रमण करने वाले जो लोग हैं अपने देश की अपेक्षा ज़्यादा लिखते हैं। वस्तुतः मनुष्य में विदेशों में भ्रमण कर वहाँ के अद्भुत दृश्यों, पदार्थों, प्रथाओं, जीवन मूल्यों आदि की दे आदि को देखने समझने की जितनी तीव्र इच्छा होती है, उतनी अपने देश में भ्रमण करने की नहीं होती, जिसके बारे में बता चुका हूँ मैं। प्राकृतिक सौंदर्य की निरूपण हिंदी के यात्रावृत्त साहित्य की एक अन्य प्रमुख कृति है। प्रस्तुत प्रकृति और मनुष्य का अनादिकाल से अटूट संबंध रहा है। प्रकृति और मनुष्य का बहुत पहले संबंध रहा है। देखिए, हिमाच्छादित श्रृंगों अर्थात बर्फ की ऊंची ऊंची चोटियां, कल कल करते हुए झरनों, आवाज करते हुए झरने अथवा शंखनाद करते प्रपात, आवाज करते शंखनाद शंख के समान आवाज करने वाले वो बहुत ऊपर से प्रपात गिरते हैं। प्रतिपल अपनी छटा बदलने वाले मेघों, बादल वगैरह हैं, वो भी समय समय पर वो अपनी छटा, अपनी आदत को बदलते हैं। कभी वो किस तरह के रूप में बादल आ रहे हैं, कभी काले आ रहे हैं, कभी सफ़ेद आ रहे हैं, कभी बादल छोटे आ रहे हैं, कभी बड़े आ रहे हैं, एकदम काले आ रहे हैं। प्रकृति बहुत सुंदर लगने लग जाती है, कभी वर्षा होने लग जाती है। तो इस तरह से क्या है कि प्रकृति के अंदर जो समय समय पर, पर जो परिवर्तन होता है वो बड़ा सुंदर लगता है। कल कल करते हुए झरनों अथवा शंखनाद करते प्रपातों, प्रतिपल अपनी छटा बदलने वाले मेघों, चित्ताकर्षण चित्ताकर्षक रंगों वाले पुष्प से लदी हुई क्यारियाँ, अपने मन को आनंदित करने वाली रंग बिरंगी क्यारियाँ, जिसको देख करके इंसान भाव विह्वल हो जाता है, इंसान हतोत्साहित हो जाता है, क्योंकि प्रकृति की सुंदरता को देख करके जीव जंतु पशु पक्षी ये भी रोमांचित आनंदित हो जाते हैं। ठीक उसी प्रकार से मनुष्य भी जब इन यात्राओं को करते हैं, प्रकृति की सुंदरता को जब देखते हैं, तो प्रकृति की सुंदरता से उनमें ये सारी चीज़ें अपने आप बन जाती है। यहाँ दे रखा है कि चित्ताकर्षक रंगों वाले पुष्पों से लदी हुई क्यारियों आदि को अतृप्त नेत्रों से निखारते रहना तथा कंटकाकीर्ण दुर्गम पथों पर चलते हुए, एक तरफ़ तो हम कटीले रास्तों पर चल रहे हैं और उसके तुरंत बाद सुरम्य घाटी में पहुँच गए। तो ये प्रकृति का बदलाव हो गया, एक तरफ़ कटीले झाड़ियाँ देख रहे हैं और कुछ समय पश्चात हम देखते हैं सुरम्य बहुत ही सुंदर घाटियों में, वादियों में चले जाते हैं। तो प्रकृति के इस बदलाव के कारण मन में अनेक प्रकार के विचार उत्पन्न होते हैं और आनंददायी भी लगते हैं। यह दे भी रखा है, कंटकाकीर्ण कांटों से युक्त स्थान जो दुर्गम पथों पर चलते हुए अचानक सुरम्य बहुत सुंदर जगह पहुँच जाते हैं। घाटियों पहुँच जाना मनुष्य का सहज स्वभाव है। जीवन शिल्प की दृष्टि से इस युग के लेखकों में नान नानाविध प्रयोगों नानाविध प्रयोगों की प्रवृत्ति लक्षित होती है। लक्षित होती है। वस्तुतः स्वतंत्रता के बाद प्रकाशित, वस्तुतः स्वतंत्रता के बाद प्रकाशित जो यात्रा वृत्त संबंधी कृतियों में किसी स्थान विशेष का इतिवृत्तात्मक विवरण भर लेने के स्थान पर उस स्थान विशेष, उस स्थान विशेष के संबंध में अपने अंतर्मन पर पड़े प्रभावों और फल, इसके फलस्वरूप होने वाले प्रतिक्रियाओं के प्रत्यंकन प्रत्यंकन की प्रवृत्ति विशेष रूपेण बलवती रहती है, रही है। अब यात्रावृत्त का लेखक नरेटर मात्र नहीं है तथा किसी स्थान विशेष की भीड़ भाड़, चकाचौंध अथवा प्राकृतिक सौंदर्य से भौचक्का सा नहीं हो जाता, अपितु वह उस सब की तह में जाने का प्रचंड प्रयत्न करता है। अतः हम कह सकते हैं कि जीवन को समीप से देखने का सबसे सरल माध्यम यात्रा है। अरे भौचक्का का अर्थ हो गया कि व्यक्ति पहले यात्रा नहीं करता था, यात्रा के बारे में जानता नहीं था, जिस यात्रा के बारे में, जिस जगह के बारे में आज तक हमने कभी सुना नहीं, तो सुना ही नहीं तो देखें कहाँ से। और ऐसी स्थिति में अचानक उस जगह की यात्रा कर लेते तो इंसान बहुत चक्का से रह जाता, अचंभा करता है। लेकिन आज जिस जगह की यात्रा हम करते हैं उस जगह के बारे में हमें पहले ही पता हो जाता है, लोगों के माध्यम से, किसी पुस्तक के माध्यम से, तो इंसान बहुत चक्का नहीं होता, उनको पता चल जाता है कि यात्रा हम भी करेंगे, लेकिन कभी गया नहीं, ऐसे स्थान पर चला जाता है तो उनको कई समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you, okay, bye.